ये बताइए, इतने कार्यक्रम किए फिर 22 विधायकों के टिकट क्यों काटने पड़े?
भाई वो तो सर्वे के हिसाब से होगा ना, उससे बेहतर और लोग हैं।
और वो विधायक अलोकप्रिय हो गए थे अपने क्षेत्र में।
वो सर्वे में बहुत सारी चीज़ें रहती, केवल एक चीज़ नहीं होती।
कई लोग कह रहे हैं कि आपके दोस्त TS Singh Deo और आपके प्रदेश अध्यक्ष Deepak Baij की सीट फंसी हुई है।
कौन बोलता है? मैं तो अभी जगदलपुर चित्रकूट करके आया कार्यक्रम, बहुत बढ़िया है।
अंबिकापुर और चित्रकूट दोनों सेफ हैं।
नामांकन रैली में वहाँ गया था,
ऐसा तो नहीं कि मुख्यमंत्री के लोग विधानसभा में ही अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदी को निपटा दें, जब विधायक ही नहीं बनेंगे तो मुख्यमंत्री के पद के दावेदार कैसे होंगे?
नहीं थे तब भी मैं मुख्यमंत्री था,
जी।
तो मैं इस प्रकार की राजनीति नहीं करता।
जैसे आप लोग जब मुख्यमंत्रियों की मीटिंग में जाते हैं, कभी प्रधानमंत्री से बातचीत होती है कि सर बार बार आ रही हैं एजेंसीज, दिक्कत हो रही है काम करने में, कुछ इस तरह के?
मैंने प्रधानमंत्री बोला भी कि जो गलत है उसके खिलाफ कार्रवाई करें, जो भ्रष्ट है उसके खिलाफ कार्रवाई करें, हम उसमें आपको कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन आप प्रतिशोध के हिसाब से काम ना करें, बदनाम करने के हिसाब से मत काम करें।
जी। हाँ।
सारे अधिकारी बेईमान नहीं होते, मैं ऐसे नहीं कहता सब ईमानदार हैं, लेकिन सारे अधिकारी बेईमान नहीं होते, बेईमानों के खिलाफ कार्रवाई करें।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन आप हर कलेक्ट्रेट में घुस घुस के आप करेंगे तो उन अधिकारियों की क्या इकबाल क्या रहेगा, जनता के बीच में क्या रहेगा, अधीनस्थ अधिकारी कर्मचारी के साथ क्या रहेगा? आप रेट डाल के देख लीजिए, आपके घर में दो पुलिस वाले भेज दूं, द्विवेदी जी हैं, बस वो पूछ के आ जाए, फिर दूसरे दिन जाए, कांस्टेबल जाए और आपके दरवाजे खटखटाए और बोले हैं द्विवेदी जी।
हम्म। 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 हम्म।
तीसरे दिन मोहल्ले में चर्चा हो जाएगी कि जरूर कुछ गड़बड़ है, तभी इसके यहाँ रोज पुलिस आ रही है। तो सामाजिक प्रतिष्ठा भी आप धूमिल कर रहे हैं,
यही चाह रहा है केंद्र आपके खिलाफ?
और नहीं तो क्या कर रहे हैं। लेकिन छत्तीसगढ़ की जनता जान चुकी है, तीन साल से लगातार वही कर रहे हैं, एक ही काम को कर रहे हैं। अभी जैसे महादेव ऐप का मामला चला, हम साढ़े चार सौ लोगों की गिरफ्तारी कर चुके हैं भाई,
जी। हम्म।
और भी जहां हो रहा है कार्रवाई कर रहे हैं। अब उसके बाद अब सेलेक्टिव आप शुरू कर दिए।
जब आपने ये गिरफ्तारी और जांच की तो उसमें आपके राजनीतिक सलाहकार विनोद वर्मा का भी जिक्र आया कहीं?
उसके घर में छापा पड़ा जिस दिन मेरा जन्मदिन था, मैंने ट्वीट भी किया प्रधानमंत्री जी को, आपने अच्छा तोहफा दिया मेरे जन्मदिन, मेरे दो एच डी उसके यहाँ पाया कुछ नहीं।
जी। हम्म।
और मतलब ये अमानवीयता की पराकाष्ठा है कि उस महिला के जो आ, सुहाग के जो निशान है, निशानी होती है, उसको तक ले गए।
विनोद वर्मा के यहाँ रेड में?
जी हाँ, मतलब ये अति नहीं हो गई है।
राजेश मूणत सीडी कांड में भी आप लोगों की गिरफ्तारी हुई थी दोनों लोगों की।
किए थे सारे षड्यंत्र उन लोग
उस कोर्ट का क्या है, उस केस का क्या स्टेटस है? आप लोग बेल पे बाहर हैं अभी?
चल रहा। अरे भाई उसमें ट्रायल चल रहा था, सीबीआई आई और बोलते हैं कि यहाँ जहाँ यहाँ ट्रायल नहीं होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट में गए।
जी।
अब मैं माननीय न्यायालय में जो फैसला होगा कि इस राज्य में उसके ट्रायल होगा कि दूसरे राज्य में ट्रायल होगा, वो फैसला होगा तो करेंगे। जबकि ट्रायल शुरू हो चुका था यहाँ रायपुर में, रायपुर कोर्ट में, लेकिन उसको ले गए क्योंकि उसको लंबा खींचना है। क्योंकि ट्रायल होता तो उसको पता चलता कि इसमें कुछ नहीं, तो उसको ले गए सुप्रीम कोर्ट न्यायालय में। अब इस कारण से आप सवाल पूछ रहे हैं कि वो मामला लटका हुआ है, हाँ, क्लोज हो जाता तो आप सवाल नहीं पूछते,
हाँ, क्लोज नहीं हुआ ना। हम्म।
तो उसको लटकाए रखना है। तो ईडी आईटी की भी मतलब अरे भाई किसी चीज की जांच करने की कोई सीमा होगी कि किस समय तक आप जांच करेंगे, कोई सीमा नहीं है, जांच करते जाओ।
हम्म। हम्म।
और यहां की स्थिति यह है कि बिना प्रीडिकेट ऑफेंस के ईडी जांच कर रही है सारे केसों में, कहीं भी घुस जा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, किसी घर घुस रहे हैं, किसी भी इज्जत उछालने की आज़ादी मिली हुई है इन लोगों को।